हेलो स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हो? ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। देखिए, हम चैप्टर नंबर छह पढ़ रहे थे, जिसमें हमने पादपों से संबंधित चीजों के बारे में पढ़ा कि पादप ऊतक कितने प्रकार के होते हैं। उसके बाद हमने पढ़ा कि ये जो पादप ऊतक हैं इनका तंत्र कितने प्रकार का होता है, और फिर हमने पढ़ा कि भाई जड़, तना, पत्तियों की आंतरिक संरचना किस प्रकार की होती है। और अंत में इस चैप्टर के अंदर द्वितीयक वृद्धि, अर्थात जब प्राथमिक वृद्धि पूर्ण हो जाती है तो पादपों के अंदर जड़ और तने के भागों में द्वितीय मोटाई में वृद्धि होती है और उस मोटाई में वृद्धि को द्वितीयक वृद्धि कहते हैं। ये वृद्धि जो होती है वो केवल द्विबीजपत्री जड़ और द्विबीजपत्री तने के अंदर ही होती है, एक बीजपत्री में नहीं होती है, क्योंकि वहां कैम्बियम का अभाव होता है। तो इस तरह से ये हमारा चैप्टर चल रहा था, वो पूरा हो गया है। आज हम नए चैप्टर की शुरुआत कर रहे हैं और ये हमारा जो चैप्टर है ये जूलॉजी से संबंधित है, अर्थात इसमें हम प्राणियों से संबंधित बातें करेंगे। अब देखिए, ये जो चैप्टर नंबर सात है, ये चैप्टर है, इसका नाम है प्राणियों में संरचनात्मक संगठन। प्राणियों में संरचनात्मक संगठन, अर्थात प्राणियों का शरीर किस तरह से बना हुआ होता है। देखिए, सभी जीवों के शरीर की सबसे छोटी संरचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई जो है वो कोशिका होती है। अर्थात सभी जीव के शरीर की सबसे छोटी इकाई है कोशिका। ये कोशिका एक बहुत ही सूक्ष्म संरचना होती है। एक कोशिका संपूर्ण जीव की शरीर की संरचना की जो क्रियाएं हैं वो नहीं कर पाते हैं। कुछ ही जीव ऐसे होते हैं जिनका शरीर एक कोशिका से बना होता है, लेकिन अधिकतर जीव जो है वो बहुकोशिकीय संरचना के रूप में होते हैं। अब ये कोशिका जो है ये पादपों की कोशिका अलग तरीके की होती है, यानी पादपों की कोशिका की जो के अंदर कोशिका भित्ति की उपस्थिति होती है, लेकिन प्राणी कोशिका में कोशिका भित्ति नहीं होती है। पादपों की जो कोशिका होती है उसमें कोशिका भित्ति यानी सेल वाल उपस्थित होती है, लेकिन प्राणियों की जो कोशिका होती है उसमें कोशिका भित्ति उपस्थित नहीं होती है। साथ में ये जो पादप कोशिकाएं होती है उनमें तो पाया जाता है हरित लवक या लवक पाए जाते हैं, लेकिन प्राणियों की कोशिका में लवकों का भी अभाव होता है। प्राणी कोशिका में लवकों का अभाव होता है। तो देखिए पादप कोशिका और प्राणी कोशिका जो है ये अलग-अलग होती हैं। अब ये जो प्राणी कोशिकाएं होती हैं ये आपस में संयुक्त होकर के या आपस में मिलकर के ऊतकों का निर्माण करती हैं, अर्थात कोशिकाओं से ऊतक बनते हैं, अर्थात सेल जो होती हैं ये टिश्यू बनाती हैं और ऊतक जो है ये मिलकर के अंग बनाते हैं, ऑर्गन, और अंग मिलकर के तंत्र बनाते हैं एज ए सिस्टम, और तंत्र से बनता है शरीर एज ए बॉडी। तो जीव प्राणियों का जो शरीर बनता है यानी संरचनात्मक रूप से अगर देखें तो इसमें कोशिकाएं होती हैं और कोशिकाएं मिलकर के ऊतक बनाती हैं और, और ऊतक जो है आपस में संगठित होकर के अंगों का निर्माण करते हैं और एक विशेष क्रिया को संपन्न करने के लिए विभिन्न प्रकार के अंग एक तंत्र का निर्माण करते हैं, जैसे पाचन तंत्र, श्वसन तंत्र, उत्सर्जन तंत्र, जनन तंत्र, और फिर वो एक क्रियाएं संपन्न होती हैं। तो ऐसे तंत्र जो है ये जब शरीर के अंदर उपस्थित होते हैं तो पूरा शरीर का निर्माण हो जाता है। तो यहां हम सबसे पहली बात करेंगे भाई ऊतक जो है वो क्या है, क्यों? क्योंकि कोशिकाएं शरीर की सबसे छोटी संरचनात्मक और एवं क्रियात्मक इकाई होती है और इसके लिए हम अलग से एक यूनिट आएगी जिसका नाम कोशिका विज्ञान ही होगा। ठीक है, तो यहां हम सबसे पहली बात करें पादपों के, प्राणियों के अंदर पाए जाने वाले ऊतक। प्राणी ऊतक, Animal Tissue. देखिए, जिस प्रकार से पादपों के शरीर में विभिन्न प्रकार के पादप ऊतक उपस्थित होते हैं, उसी प्रकार से प्राणियों के शरीर में भी विभिन्न प्रकार के ऊतक होते हैं, जो कि संरचना की दृष्टि से और कार्य की दृष्टि से भिन्नता प्रदर्शित करते हैं। तो ये कह सकते हैं कि ऊतक क्या होता है, तो ऊतक की परिभाषा वही होगी जो पादपों में होती है। कोशिकाएं विभिन्न रूपों में विशेष कार्यों के लिए संगठित हो जाती है और संगठित होना ही एक प्रकार से ऊतकों का निर्माण करना होता है। अब देखिए, ये जो ऊतक के अंदर जो कोशिकाएं होती हैं या जो कोशिकाएं संगठित होती है ऊतक के रूप में, ये एक इकाई की तरह कार्य करती हैं। अर्थात जो भी कार्य है वो पूरी कोशिकाएं सब एक ही कार्य को करती हैं, अर्थात वो अलग से अपना अस्तित्व जो है वो नहीं रखती हैं। अब ये ऊतक जो होते हैं ये संरचना की दृष्टि से और कार्य की दृष्टि से विभिन्न प्रकार के होते हैं, लेकिन मुख्य रूप से ये जो प्राणी ऊतक हैं इनको चार प्रकारों के अंदर बांटा गया है। ठीक है, जिस तरह से पादप ऊतकों को भी दो प्रकारों में बांटा गया था, पहले विभज्योतक फिर स्थायी, तो इस तरह से यहां जो प्राणी ऊतक हैं इनको चार प्रकारों में बांटा गया है। ठीक है, अब ये चार प्रकार कौन-कौन से हैं, पहले तो ये देखिए। सबसे पहला है उपकला, उपकला ऊतक। उपकला ऊतक यानी Epithelium Tissue, उपकला ऊतक। और दूसरा है संयोजी ऊतक, तीसरा है पेशी ऊतक और चौथा है तंत्रिका ऊतक। तो ऊतक जो है वो चार प्रकार के होते हैं। एक तो होता है उपकला ऊतक एज ए Epithelial Tissue, दूसरा है संयोजी ऊतक यानी कनेक्टिव टिश्यूज, और तीसरा है पेशी ऊतक अर्थात मसल्स टिश्यूज, और चौथा जो है तंत्रिका ऊतक एज ए नर्व्स टिश्यूज। चार प्रकार के ऊतक जो है होते हैं। अब यहां हम एक एक करके ऊतकों के बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहला ऊतक है कौन सा? उपकला ऊतक। ठीक है, तो आ, आज हमारा हेडिंग है उपकला ऊतक। उपकला ऊतक Epithelial Tissue. देखिए उपकला ऊतक नाम से क्लियर हो रहा है, उप प्लस कला, कला का मतलब झिल्ली, यानी ये वह ऊतक होता है जो शरीर की जो एक प्रकार से बाह्य सतह अथवा आंतरिक सतह, जिस प्रकार के ऊतकों से यानी बाहरी सतह या आंतरिक सतह जो है जिन ऊतकों से मिलकर के या जिन ऊतकों से बनी हुई होती है वो होते हैं उपकला ऊतक। यानी ऐसी कोशिकाओं का समूह जो अंगों की बाहरी अथवा आंतरिक सतह का निर्माण करते हैं, तो वह क्या कहलाता है? उपकला ऊतक। नाम से क्लियर है, बाहरी वे ऊतक जो अंगों की बाह्य अथवा आंतरिक सतह का निर्माण करते हैं उपकला ऊतक कहलाते हैं।
ठीक है, यानी ये बाहरी सतह अथवा आंतरिक सतहों को बनाने वाले ऊतक होते हैं और ये इस ऊतक की जो कोशिकाएं हैं इसमें कोशिकाएं आपस में सटी हुई होती हैं। कोशिकाएं जब आपस में सटी हुई होती हैं तो ये एक दृढ़ परत या सतह बन जाते हैं। तो ये एक तरह से दृढ़ता प्रदान करने का जो है वो कार्य करती है, दृढ़तापूर्वक जुड़ी हुई रहती है। ऐसे एक तरह से आप ये मान लो कि हमारे शरीर में या एक तरह से किसी भवन के अंदर जो सबसे बाहर की जो परत होती है, एक तरह से जो प्लास्टर होता है, उस तरह का कार्य किया जाता है किसके द्वारा? उपकला ऊतक के द्वारा। ठीक है, यही उपकला ऊतक जो है हम पादपों में पढ़ते हैं तो वहां भी इसको उपकला ऊतक ये पढ़ते हैं। तो ये सबसे बाहरी ऊतकों का समूह होता है। अब ये जो है उपकला ऊतक, इसके प्रकार, ये जो उपकला ऊतक है इसको तीन प्रकारों में बांटा गया है। एक तो होता है सरल उपकला ऊतक, सरल उपकला ऊतक, सिंपल एपिथेलियल टिश्यूज। दूसरा होता है जिसे हम कह सकते हैं संयुक्त उपकला ऊतक। इसमें देखिए सरल में क्या है कि एक ही परत होती है, उपकला में एक, ये जो संयुक्त उपकला ऊतक है इसमें एक से ज्यादा कोशिकाओं की परतें होती हैं, तो इसलिए इसका नाम हो गया है संयुक्त उपकला ऊतक। और तीसरा जो है वो है विशिष्ट उपकला ऊतक। तो देखिए ये सरल या कह सकते हैं उपकला ऊतक जो है वो तीन प्रकार से होता है या तीन प्रकारों में से बांटा गया है। एक तो है सरल उपकला ऊतक, दूसरा है संयुक्त उपकला ऊतक और तीसरा है विशिष्ट उपकला ऊतक। यहां देखिए सरल उपकला ऊतक का मतलब होता है जब कोशिकाओं की एकल परत होती है तो वो सरल उपकला ऊतक होता है, और जब एक से ज्यादा परतें होती हैं तो उसे संयुक्त उपकला ऊतक कहते हैं। और जब सरल और संयुक्त उपकला ऊतक कोई विशेष प्रकार की संरचना बना लेते हैं तो उसे कहते हैं विशिष्ट उपकला ऊतक कहा जाता है। ठीक है, अब आता है सरल उपकला ऊतक। सरल उपकला ऊतक, सरल उपकला ऊतक, सिंपल एपिथेलियल टिश्यूज कहा जाता है। अब देखिए अभी हमने बताया कि ऐसा ऊतक जिसमें एक ही कोशिकाओं की परत होती है, यानी ये इस एकल कोशिकाओं के स्तर से या परत से बना हुआ होता है। यह एकल कोशिकीय, एकल कोशिकीय स्तर से बना होता है, यानी कह सकते हैं इसमें कोशिकाओं की जो है वो एक ही परत होती है। तो ऐसी स्थिति में इसको सरल उपकला ऊतक कहते हैं। और ये जैसे देह गुहा होती है, शरीर की जो देह गुहा है, देह गुहा या फिर रुधिर की वाहिनिकाएं हैं, वाहिकाएं या नलिकाएं होती हैं शरीर के अंदर विभिन्न भागों में, ये इस सरल उपकला ऊतक के द्वारा ही आश्रित होती हैं। सरल उपकला ऊतक के द्वारा आस्तरित रहती है। ठीक है, अब ये सरल उपकला ऊतक जो है, अभी हमने कहा संयुक्त में दो से ज्यादा सरल उपकला ऊतक जो होता है, ये कोशिकाओं की संरचना और उनका जो रूपांतरण होता है उसके आधार पर यह सरल उपकला ऊतक जो है ये भी तीन प्रकार का होता है। ठीक है, तो अब हम बात करेंगे सरल उपकला ऊतक के प्रकार। के प्रकार। सरल उपकला ऊतक जो होता है ये एक तरह से कोशिकाओं की जो संरचना के अंदर किस तरह का रूपांतरण हुआ है उस आधार पर यह तीन प्रकार का होता है। एक तो होता है सल्की सरल उपकला ऊतक, सल्की सरल उपकला ऊतक। दूसरा है घनाकार सरल उपकला ऊतक, घन जैसी आकृति है तो वो कहलाएगा घनाकार। तीसरा है स्तंभाकार सरल उपकला ऊतक। तो ये तीन प्रकार का होता है। कौन सा? सरल उपकला ऊतक। ठीक है, सल्की उपकला, सल्की सरल उपकला ऊतक, दूसरा घनाकार सरल उपकला ऊतक और तीसरा है स्तंभाकार सरल उपकला ऊतक। अब देखिए ये किस प्रकार के होते हैं। देखिए इसको, ये देखिए, अब देखिए इसमें सिंपल कॉम्बिडियल अर्थात सल्की, ये देखिए ये तो है सल्की सरल उपकला ऊतक, ये जो है घनाकार घन जैसी आकृति के रूप में है स्क्वायर, और तीसरा है स्तंभाकार, स्तंभ जैसी संरचना को बनाए हुए हैं। तो इसका एक दूसरा चित्र अगर हम देखें तो और इसमें स्पष्ट हो जाएगा।
ये देखिए, सल्की सरल उपकला ऊतक एज ए फ्लैटेड सेल्स, अर्थात इसमें क्या हो रही है कि ये जो कोशिकाएं हैं ये आधार कला पर एकल, एकल है, पतली है, चपटी है और एक तरह से सल्क के समान संरचना को बनाए हुए है। तो इस प्रकार का जो ऊतक होता है ये कहलाएगा सल्की सरल उपकला ऊतक। एज ए सल्क, सल्क मतलब एज ए पपड़ी की तरह फ्लैट संरचना है, तो ये सल्की सरल। देखिए इसमें देखिए आधार कला है ये, और इसके ऊपर इस तरह से ये सल के रूप में बना हुआ होता है। दूसरा है घनाकार उपकला ऊतक। घनाकार एज ए घन जैसी आकृति को बनाए हुए हैं। तो देखिए ये एक तरह से कॉम्ब लाइक सेल्स, देखिए घन जैसी आकृति का संरचना बनी हुई है, तो ये कहलाएगा घनाकार सरल उपकला ऊतक हो जाता है। तीसरा है, अब देखिए ये जो अगर हम इनकी उदाहरण की बात करें, सल्की सरल उपकला ऊतक जो होता है ये रुधिर की जो वाहिनियां होती है उनकी भित्ति इसी से बनी होती है। फेफड़ों के अंदर जो वायु कोश होते हैं उनमें ये इसी प्रकार की सरल सल्की सरल उपकला ऊतक से बना हुआ होता है। घनाकार सरल उपकला ऊतक जो है इससे जो है घन जैसी आकृति बनाए हुए है कोशिकाएं, और जो वृक्क, वृक्क, वृक्कों के अंदर जो वृक्क नलिकाएं होती हैं, नेफ्रॉन्स होते हैं, तो उनकी जो भित्ति होती है वो इसी प्रकार की ऊतकों से बनी हुई होती है। तीसरा है स्तंभाकार, स्तंभ जैसा, देखिए इसमें कॉलम्बर, कॉलम्बर है, देखिए इसमें ये सीधे खड़े हुए हैं, ये भी देखिए इसी प्रकार का है। आप देखिए इसमें कि चौड़ाई कम है और लंबाई ज्यादा है, और सब में केंद्रक नीचे की तरफ उपस्थित होता है। तो इस प्रकार का ऊतक जो स्तंभ जैसा लग रहा है, तो इससे हम कहेंगे स्तंभाकार सरल उपकला ऊतक। और ये ऊतक, इसकी जो कोशिकाएं वो लंबी होती हैं, एकल कोशिका के एकल कोशिका के परत के रूप में उपस्थित होती हैं। इनमें जो केंद्रक होता है वो आधार भाग की तरफ उपस्थित होता है। देखिए चित्र में आप देख रहे हैं आधार भाग की तरफ उपस्थित होता है, और ये आमाशय है, आंत है, या आहार नाल के जो अन्य भागों की जो आंतरिक सतह है उसमें मुख्य रूप से ये स्तंभाकार उपकला ऊतक जो है वो पाया जाता है। ठीक है, तो इस तरह से देखिए यहां सरल उपकला ऊतक जो है तीन प्रकार का होता है। सल्की सरल उपकला, सल्क जैसी संरचना बनाए है। घनाकार सरल ऊतक यानी घन जैसी आकृति, सब में एकल ही परत होगी। स्तंभाकार स्तंभ जैसी आकृति बनाए हुए यानी चौड़ाई कम लंबाई ज्यादा होती है। आधार भाग की तरफ केंद्रक उपस्थित इनके अंदर होता है। तो ये जो ये इसमें देखिए कई बार क्या होता है कि ये जो ऊतक होता है स्तंभाकार, इसकी जो स्वतंत्र सिरा होता है उस पर उंगली के जैसे प्रवर्ध यानी ऊंचे नीचे उभार बन जाते हैं, और ऐसे उभार जो होते हैं इनको सूक्ष्मांकुर कहते हैं। जैसा कि हमने पाचन तंत्र में आहार नाल के अंदर जो क्षुद्रांत वाला भाग होता है वहां की जो उपकला है उसमें कई प्रकार के इस तरह के उभार बन जाते हैं। साथ में देखिए इसमें पक्षमाविकाएं बन जाती है। देखिए ये पक्षमाविकाएं रोम से दिखाई दे रहे हैं, तो ये पक्षमाविकाओं की उपस्थिति होती है जो इसमें जब सूक्ष्म अंकुर होते हैं तो गति में सहयोग प्रदान करता है, और ये जो सूक्ष्म अंकुर होते हैं तब तो वो अवशोषण की सतह ज्यादा बढ़ा देता है, और ये जो पक्षमाविकाएं होती हैं ये गति को बढ़ा देते का काम करते हैं, यानी पदार्थ को एक निश्चित दिशा में गति करने के लिए ये प्रेरित करते हैं। तो जैसे हमारी श्वसनिकाएं होती हैं या अंडवाहिनी होती हैं, तो अंडवाहिनी के अंदर इस तरह के पक्षमाविकीय यानी सीलेटेड कॉल्यूमर, अर्थात इसे हम कहेंगे हिंदी में क्या कहेंगे, पक्षमाविकीय स्तंभाकार उपकला ऊतक, तो ये उपस्थित होते हैं। ठीक है, तो इस प्रकार से आज हमने पढ़ा है सरल उपकला ऊतक। अब हम कल पढ़ेंगे संयुक्त उपकला ऊतक और इसके अलावा विशिष्ट उपकला ऊतक। ठीक है, तो इस तरह से ये हमारा चैप्टर नया चालू हुआ है, चैप्टर नंबर सात। और इसमें हमने सबसे पहले किसके बारे में पढ़ा कि ऊतक किसे कहते हैं, फिर आता है ऊतक प्राणियों के अंदर ऊतक कितने प्रकार के होते हैं, चार प्रकार के। कौन कौन से बताए थे? सबसे पहला होता है उपकला ऊतक, दूसरा संयोजी ऊतक, तीसरा पेशी ऊतक और चौथा तंत्रिका ऊतक। तो उनमें से हमने सबसे पहले उपकला ऊतक चालू किया है, और उपकला ऊतक भी तीन प्रकार के होते हैं, एक सरल उपकला ऊतक, संयुक्त उपकला ऊतक और विशिष्ट उपकला ऊतक। तो सरल उपकला ऊतक जो है वो आज आपका पूरा हो जाता है। ठीक है, अब आप होमवर्क नोट करिएगा। सबसे पहला प्रश्न है ऊतक किसे कहते हैं। बहुत सीधा प्रश्न पूछा है मैंने, जिससे कि आपकी पुरानी प्रीवियस नॉलेज का पता चले। ऊतक किसे कहते हैं?
इसके बाद प्रश्न नंबर दो, प्राणी ऊतक कितने प्रकार के होते हैं? प्राणी ऊतक कितने, मुख्य रूप से बताना कितने प्रकार, कितने प्रकार के होते हैं? प्राणी ऊतक जो है वो कितने प्रकार के होते हैं? तीसरा प्रश्न है, उपकला ऊतक किसे कहा जाता है? ठीक है, उपकला ऊतक किसको कहा जाता है? और चौथा प्रश्न है, उपकला ऊतक कितने प्रकार के होते हैं? ठीक है, तो इस प्रकार से ये चार प्रश्न हैं और हमने आज एक नया चैप्टर स्टार्ट किया जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जूलॉजी का है ये, और इसमें हम प्राणियों का संरचनात्मक संगठन किस प्रकार से होता है, काफी लंबा चैप्टर है तो एक एक करके हम आगे बढ़ेंगे। तो आज हमने ऊतक क्या है, कितने प्रकार के होते हैं और उनमें से एक ऊतक का अध्ययन किया है जिसका नाम है सरल उपकला ऊतक। ठीक है, तो आप घर रहते हुए अच्छे से पढ़ाई कीजिएगा और अगर किसी भी प्रकार की आपको कोई परेशानी आती है तो आप हमसे पूछ सकते हैं। ठीक है, आज के लिए इतना ही। ओके।